pulwama आतंकी हमले के लिए 300 किलो RDX नागपुर से गया, कांग्रेस नेता का सनसनीखेज आरोप। नमस्कार दोस्तों, मैं रतन सिंह और आप सभी का Trigger Newz में स्वागत है। महाराष्ट्र कांग्रेस अध्यक्ष nana patole ने पुलवामा हमले पर सनसनीखेज बयान दिया है। nana patole ने आरोप लगाते हुए कहा कि 2019 pulwama आतंकी हमले में इस्तेमाल किया गया RDX नागपुर से भेजा गया था। पटोले ने सवाल करते हुए कहा कि आतंकी हमले में इस्तेमाल किया गया 300 किलोग्राम RDX नागपुर से भेजा गया था, इसे किसने भेजा, कहाँ से भेजा गया? महाविकास अघाड़ी की एक विशाल रैली को संबोधित करते हुए पटोले ने कहा कि इस मामले की जांच सीबीआई को भी दी थी। लगभग चार साल बाद भी सीबीआई ने कोई रिपोर्ट अभी तक नहीं दी है। पटोले का यह बयान जम्मू कश्मीर के पूर्व राज्यपाल सत्यपाल मलिक की ओर से हाल ही में किए गए खुलासे के संदर्भ में आया है। रैली में शिवसेना यूबीटी अध्यक्ष और पूर्व सीएम उद्धव ठाकरे ने मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे और डिप्टी सीएम देवेंद्र फडणवीस पर हमला बोला है। ठाकरे ने कहा कि सरकार राज्य के लोगों को धोखा दे रहे हैं, जनता के वास्तविक मुद्दों से ध्यान भटकाने की कोशिश की है। वे मुझ पर हिंदुत्व को छोड़ने का आरोप लगा रहे हैं। हिंदुत्व का उनका ब्रांड क्या है? एक महिला पर हमला करना और फिर उसे गिरफ्तारी की धमकी देना, पुलिस में उसकी शिकायत दर्ज नहीं होने देना। भारतीय जनता पार्टी के मंत्री चंद्रकांत पाटिल के बयान पर बाबरी मस्जिद के विध्वंस के दौरान कोई शिवसैनिक मौजूद नहीं था। इस पर उद्धव ठाकरे ने पलटवार करते हुए कहा कि अगर शिवसैनिक नहीं थे तो क्या आपके चाचा थे? आपको बता दें कि इस दौरान कई एएमवीए शीर्ष नेता जैसे राकांपा के प्रदेश अध्यक्ष जयंत पाटिल, वरिष्ठ नेता अनिल देशमुख और अन्य ने भी दूसरी वज्रमूठ रैली में उग्र भाषण दिए। सूत्रों का कहना है कि एएमवीए ने अगले कुछ महीनों में लगातार जनसभाएं करने की योजना बनाई है। Bureau report, Trigger Newz.